नवस्कार दोस्तों, ब्रेक अप, ब्रेक अप, ब्रेक अप, ब्रेक अप से कैसे बचे, रिष्टों को कैसे बचाए, बहुत सारे लोग मुझे फोन करते हैं, हमारा ब्रेक अप हो गया, हमारे रिलेशन्स खराब हो रहे हैं, क्या करें, कैसे करें, कैसे हम अपने बेश कीमती रिष्टों को बचा दे यह वीडियो में उसी सिल्सिले में बना रहा हूँ एरसे बहुत सरी वीडियो बना हूँगा जिससे आप अपने रिलेशन्स को बहुत अच्छी तरह से प्रोटेक्ट किर सकते और बचा सकते हैं कभी आपने सोचा कि यह रिष्टे क्यों टूटते हैं इसका बहुत छोटा सा कारण होता है और वो होता है हमारा इगो हम कभी भी किसी के विसापने जुकरा नहीं चाहते हैं अब देखो यह जो बड़े-बड़े ब्रेक अपस हो जाते हैं जिन में बहुत बड़ा-बड़ा गह पा जाता है इनके रिजन्स को सर्च करोगा न अब तो बहुत छोटे-छोटे रिजन्स होते हैं अब यह बढ़ते क्यों चले जाते हैं मैं क्यों जुकूँ मैं आगे बढ़के उससे फोन क्यों करो फिर इगो के पीछे इगो की और लंबी-लंबी मजबूत-मजबूत दीवारी खड़ी होती चले जाती है फिर किसी के कहने पर आप फोन भी करते हो तो सामने वाले का इगो आता है किसे और जुकना चाहिए फिर इगो से इगो टकराते हैं और एगकार किसी का भी हो चाहिए वो मेरा हो चाहिए वो आपका हो चाहिए वो रावन का हो चाहिए वो सिकंदर का हो तोटता है जरूर है क्योंकि एगकार ना तोटे ना तो कोई भगवान को भी नहीं मानेगा तो अगर आप रिष्टों को बचाना चाहे तो आपको क्या करना पड़ेगा एंकार को तोड़ना पड़ेगा अगर आप अपने एंकार को खुद ही तोड़ना सीख दए तो आप समझ लो आप जिन्दिगी में रिष्टे बचाने की सारी कारी गरी सब कीमिया सीख दे जब कोई दो लोगों में ब्रेक अप हो जाता है, रिलेशन्स तोड़ जाते न, तो वो क्या करते हैं, दूसरे का वेट करते हैं, अब उसे कॉल करना चाहिए, उसे फोन करना चाहिए, उसने बात क्यों करी, ऐसा क्यों बोला उसने मुझे, उसे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था और जो situation आपकी न, ठीक वही situation उस person के जिससे आपका break up हो गया है, relations टोट गए, वो भी यही सोच रहा कि उसने ऐसा क्यों बोला, उसे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, वो phone क्यों नहीं करता, वो आके बढ़के sorry क्यों नहीं बोलता, ego टक्रा रहे हैं आपस में, और यह ego का करेंगे, यह ego हमारी चिंदगी के साथ खतम होते हैं, इस दुनिया में सभी छगड़ों की मूल बज़े, बहुत गहरे में आप देखोगे न, तो एहिंकार ही होती है, एगो से तो सबफसाद खड़े होते हैं, अगर हम ego को ठीक ढंग से समझ लें, अब अब बोलोगे हम अपनी ego को 100% कैसे छोड़ें, उसमें हमारा आत्म सम्मान जाता है, देखिए, आत्म सम्मान और रहिंकार दो अलग-अलग बाते हैं, आत्म सम्मान यानि कि आत्मा के होने का सम्मान, सेल्फ रेस्पेक्ट, वो बहुत बड़ी बात है, आत्मा का पता नहीं है, सेल्फ का आती पता नहीं है, लेकिन वर्ड हम अंजाने में योज़ करते हैं, मेरा सेल्फ रेस्पेक्ट हार्म हो रहा है, हमारा स्वाभिमान को ठ चुपाना बखो भी चाहते हैं, हम दुनिया के सामने बस एक ही बात साबित करने में लगे हुए हैं, कि हम गलत नहीं हैं, I am not wrong, how I become wrong, मैं गलत कैसे हो सकता हूँ, हर आदमी का यही तो कहना है, कि वो गलत नहीं है, और सारी लड़ा ही इसी बात किये, कि गलती मेरी नहीं, गल पुझे चाहिए, अब अगर हम जुखना सेख ले, अगर हम विनम्रता सेख ले, हम अगर सौरी बोलना सेख ले, तो आप देखना, मैं आपको गरेंटी देता हूँ, 90% ब्रेक अप अपने आप खतम हो जाएँगे, 90% जगड़ अपने आप खतम हो जाएँगे, अगर हम लेकिन सौरी बोलना पड़ा मुश्किल है थेंक्यू बोलने में तो कही ना कही हमारा हिंकार बच जाता है लेकिन सौरी बोलने तो वह में ऐसा रखते हैं जोट गया हम किसी के सामने जुप गए ये कैसे हो सकता है कि मैं जुप जाओं जुप न तो हमने सिखा ही नहीं है खड़े रहते हैं खजूर के पेड़ की तरह लंबे उचे किसी कामगे नहीं खजूर के पेड़ किसी को चाया नहीं दे सकते उसका फल कोई खा नहीं सकता वो कबीर ने कहा है ना कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंची को चाया नहीं फल लागे अती दूर पंची को चाया नहीं मिलती है फल इतने दूर हैं कोई छोब भी नहीं सकता इतना बड़ा हैंकार लेकर जिन्दिगी में गोमोगे तो फिर कौन आपके नस्दीक आएगा कौन आपके करीब आएगा ब्रिकक की सबसे बड़ी मौल वज़े है एहंकार अब यह एहंकार नए-ने कलरस लेकर हम डिजाइन करते हैं तरह तरह के एहंकार हैं उसने मुझे समय पर चाय क्यों नहीं दे उसने दूसरे के साथ बात क्यों करी एक तो हमारा क्या विश्वास भी नहीं रता है एक दूसरे के उपर विश्वास की तो बहुत ज़्यादा कभी हैं रिष्टों में जिन रिष्टों में विश्वास ही नहीं विश्वास की डोर तो है जो रिष्टों को एक दूसरे से मजबूती से बादे रहती है तो सबसे बिले तो विश्वास पैदा करना शुरू करो और विश्वास पैदा करने के लिए आत्म विश्वास पैदा करना शुरू करो जिसको आत्म विश्वास नहीं वो दूसरे का विश्वास कैसे हासिल कर पाएगा तो आत्मिश्वास को कैसे बढ़ा हैं, कैसे पैदा करें, यह सीखो, प्लस जुकना सीखो, सौरी बोलना सीखो, जैसे ही आपको अपनी गल्ती का एहसास हो जाए, तुरन सौरी बोलो, मुझसे मिस्टेक हो गई, मेरे आसपास तबाम ऐसे लोग हैं, जो पुड़े बहतरीन ल जाता है, बोलता है, नहीं नहीं, तुम्हारी गल्ती नहीं, मेरी भी गल्ती थी, तुम जुके तो सापने वाला जुका, वो कहते हैं, जुकती है, दुनिया जुकाने वाला चाहिए, आस्मा को धर्ती पर लाने वाला चाहिए, अब इन बातों को प्रैक्टिकली मत पकड़ लेजिए आसमा को धर्ती पर लाने वाला, यानि हम आसमा को धर्ती पर लेएंगे. कुछ लोग तो क्या है? शब्दों को हूभ भभ लेते हैं. शब्दों को मत पकड़ो, शब्दों के पीछे शुपे हुए इसारों को समझो, तो शब्द तो बोलना मजबूरी रहती न क्योंकि शब्दों के लावा और कैसी कम्यूनिकेट करेंगे आपसे एक अलग इस तर भी होता है उर्जाओं का इस तर लेकिन वहां तक वहां में और आपको दोनों को एक साथ पहुंचना पुड़ेगा तभी विदाउट वर्ड्स हम एक दूसरे से कम्यूनिकेट कर सकते हैं कनेक्ट हो सकते हैं तो मेडिटेशन को भी जीवन में जगे दीजिए मेडिटेशन से क्या होगा आपका मन बहुत शांत होगा ये जो पत्थर की तर एहंकार है न ये बी पिगलेगा नर्मोगा मुलाइमोगा मन की यह अकड़ है ये भी मोगी चिंदीगी पर आपकी पकड़ है ये भी कम होगी और रिष्टे बड़ी आसनी बहूं की सुधरती तो अपने हेंकार को जाचिये, परखिये, ढोड़िये, तलाशिये, और खुद ही उसके टुकडे-टुकडे करने के कोशिस कीजिए आज से और अभी से, फिर देखना, ब्रेक अप से कितिनी आसानी से, कितिनी जल्दी बचते रहेंगे सारी जिन्द गिया, मेरे वेडियो जर सब्सक्राइब ने किया हो, तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए, बहुत बहुत गन्नवाद आपका.